क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसमें गिवन है फ़र्स्ट अप्रैल 2015 को सिंह लिमिटेड ने एक्वायर करें thirty six hundred shares of ten each in Gangil limited at a cost of seventy two thousand. तो हम देखते हैं शेयर कैपिटल गांगिल लिमिटेड के कितने हैं, फोर्टी थाउजेंड। यानी इसका मतलब ये है कि सिंह लिमिटेड HOLDING है, गांगिल लिमिटेड SUBSIDIARY है और कितने शेयर्स उन्होंने एक्वायर करे हैं, थर्टी सिक्स हंड्रेड। और टोटल गांगिल लिमिटेड के पास कितने थे, फोर थाउजेंड शेयर्स थे at the rate ten each के, यानी उन्होंने नाइन्टी परसेंट शेयर एक्वायर करे हैं। और बाकी बचे हुए शेयर होल्डर यानी माइनॉरिटी इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, वो टेन परसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट लाइन में गिवन है at the date of acquisition Singh limited had a credit balance of forty eight thousand in its P N L statement. तो जिस दिन एक्विजिशन हुआ, तो फर्स्ट अप्रैल 2015 को हमारा एक्विजिशन हुआ है, इस तारीख को आपका प्रॉफिट एंड लॉस में कितना अमाउंट था, फोर्टी एट थाउजेंड था। और आपकी जो बैलेंस शीट यहाँ पर गिवन है, इसके अकॉर्डिंग हमें कंसोलिडेटेड बैलेंस शीट बनानी है। तो बैलेंस शीट में आपका गिवन है कि statement of P N L Gangil limited का thirty first March two thousand sixteen को कितना अमाउंट दिखा रहा है, सिक्सटी थाउजेंड। यानी स्टार्टिंग में फोर्टी एट थे, बाद में सिक्सटी थाउजेंड हो गए हैं। तो इसका मतलब है कि हमें ड्यूरिंग द ईयर कितना प्रॉफिट हुआ है, ट्वेल्व थाउजेंड का हुआ, सिक्सटी में से फोर्टी एट लेस कर देंगे, क्योंकि हमारा जो प्री पीरियड है वो सारा प्री इधर का प्री रहा होगा और बाकी का जितना भी बचा है वो सारा का सारा पोस्ट है। तो जो फोर्टी एट थाउजेंड है प्री आपका प्रॉफिट होगा और सिक्सटी में से फोर्टी एट प्री वाला हिस्सा हटा देंगे तो बाकी ड्यूरिंग द ईयर जो हमने ट्वेल्व थाउजेंड कमाया है वो हमारा पोस्ट हो जाएगा। प्री रिजर्व पोस्ट रिजर्व यहाँ पर कुछ नहीं है, नील लिख देंगे। इसके बाद कैलकुलेशन ऑफ गुडविल या कैपिटल रिजर्व करेंगे। तो आपको ऊपर दोनों मेंशन नहीं करना होता है, स्पेस छोड़ दिया करो, निकाल लिया करो, कैलकुलेट कर दिया करो। जैसे आप कैपिटल रिजर्व निकला है तो लास्ट में यहाँ पर कैपिटल रिजर्व लिख दिया करो। तो सबसे पहले वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट लिखेंगे, तो उन्होंने बता ही रखा है यहाँ पर कि सेवेंटी टू थाउजेंड है वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट, तो हमने यहाँ पर लिख दिया। फिर ninety percent of share capital of G limited subsidiary company का देखते हैं, तो SUBSIDIARY COMPANY का कितना है यहाँ पर, फोर्टी थाउजेंड है, तो फोर्टी थाउजेंड का नाइन्टी परसेंट करेंगे थर्टी सिक्स आ जाएगा। फिर प्री प्रॉफिट का नाइन्टी परसेंट करेंगे तो ये हमारा फोर थ्री टू हंड्रेड आ जाएगा। तो इसमें से इसे माइनस करेंगे तो आपको माइनस का सेवेंटी टू हंड्रेड, तो जब भी आंसर आपका नेगेटिव होता है तो वो हम क्या लेते हैं, कैपिटल रिजर्व फाइंड आउट होता है हमारे, यानी तो हम यहाँ पर कैपिटल रिजर्व लिख देंगे, सेवेंटी टू हंड्रेड आ गया है। इसके बाद माइनॉरिटी इंटरेस्ट निकालना है, तो ten percent of share capital Gangil limited, तो गांगिल लिमिटेड की शेयर कैपिटल कितनी है, फोर्टी थाउजेंड है, तो इसका टेन परसेंट करेंगे फोर थाउजेंड आ जाएगा। इसके बाद जो प्री और पोस्ट प्रॉफिट हमने निकाले थे उन दोनों का ही टेन टेन परसेंट करेंगे, फोर्टी एट हंड्रेड और ट्वेल्व हंड्रेड आ जाएगा। तो हमारा इन सबको प्लस करके माइनॉरिटी इंटरेस्ट आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर प्री प्रॉफ प्री रिजर्व नहीं है, पोस्ट रिजर्व नहीं है, इसलिए सिर्फ ये तीन चीज़ें यहाँ पर आएंगी।
फिर कंसोलिडेटेड प्रॉफिट एंड लॉस कैसे फाइंड आउट करना है, तो फुल प्रॉफिट जो होगा सिंह लिमिटेड का वो फोर्टी थाउजेंड है, उसमें हम प्लस करेंगे तो फोर्टी थाउजेंड कैसे पता चला है, यहाँ पर हमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में देखा कि सिंह लिमिटेड के पास कितना प्रॉफिट है, फोर्टी थाउजेंड, तो वो हम यहाँ पुट कर देंगे। फिर उसमें जो पोस्ट प्रॉफिट हुआ है, पोस्ट प्रॉफिट हमारे पास कितना है, ट्वेल्व थाउजेंड, तो ट्वेल्व थाउजेंड का जो पोस्ट प्रॉफिट है उसका नाइन्टी परसेंट करेंगे तो आपको इतना आएगा, इन दोनों का प्लस करेंगे फिफ्टी थाउजेंड एट हंड्रेड आ जाएगा। फिर कंसोलिडेटेड रिजर्व है, इसमें फुल रिजर्व जो है सिंह लिमिटेड का वो टू लाख गिवन है, क्वेश्चन में आपके पास ऑलरेडी गिवन है, जनरल रिजर्व सिंह लिमिटेड में टू लाख, तो उसको लिखा। पोस्ट रिजर्व हमारे पास कुछ भी नहीं था तो उसका नाइन्टी परसेंट अगर हम होता तो हम करते, कुछ भी नहीं है तो हम यहाँ पर नल लिख देंगे, तो ये हमारे पास यही कंसोलिडेटेड रिजर्व हो जाएगा। इसके बाद हम बैलेंस शीट बनाएंगे, तो consolidated balance sheet of Singh limited and Gangil limited as on thirty first March two thousand sixteen. तो हमने फॉर्मेट बनाया है। तो सबसे पहले share hold equity and liability, share holders fund, share capital. तो शेयर कैपिटल हम हमेशा ही जो आपकी HOLDING COMPANY है सिर्फ उसी की लिखते हैं, क्योंकि ये वाली कंपनी की शेयर कैपिटल तो इनके इन्वेस्टमेंट में चेंज हो चुकी है। तो फोर थाउजेंड, फोर लाख आपकी है तो फोर लाख यहाँ हमने लिख दिया है। फिर रिजर्व एंड सरप्लस में सबसे पहले जनरल रिजर्व कितना गिवन है, जनरल रिजर्व नहीं, यहाँ से नहीं लिखेंगे, जो आपने पीछे यहाँ पर जनरल रिजर्व कैलकुलेट करा है वो लिखेंगे। तो दो लाख हमने कैलकुलेट करा है वो यहाँ लिख देंगे, नोट नंबर फोर लिख दिया मैंने उसका। फिर हमने statement of P N L, ये भी आपने पीछे कैलकुलेट करा है फिफ्टी थाउजेंड एट हंड्रेड, वो हम यहाँ लिख देंगे। माइनॉरिटी इंटरेस्ट दस हज़ार कैलकुलेट करा है आपने पीछे, और आपका कैपिटल रिजर्व आपने सेवेंटी टू हंड्रेड कैलकुलेट करा है। इसके बाद हम करंट लाइबिलिटीज़ करेंगे तो ट्रेड पेबल हो जाएगा। तो ट्रेड पेबल आपके पास हम कैसे करते हैं कि जो दोनों ही कंपनीज़ के ट्रेड होंगे ट्रेड पेबल, उन दोनों को बस प्लस करके लिख देते हैं। फिर इसके बाद इन सब का टोटल करोगे तो seven lakh ninety six thousand आ जाएगा। फिर एसेट साइड में देखते हैं तो फ्री होल्ड प्रॉपर्टी है, तो फ्री होल्ड प्रॉपर्टी यहाँ से, तो ये जितने भी हैं free hold property, plant and machinery, investment, इन तीनों को ही दोनों साइड के अगर होते तो प्लस कर देते हैं, दोनों साइड के प्लस करके लिखेंगे। इन्वेस्टमेंट अगर किसी और चीज़ में है तो वो हम लिखते हैं, लेकिन अगर इन्वेस्टमेंट शेयर्स में हो रखा है SUBSIDIARY COMPANY के, जो यहाँ पर लिखा होता है, ये वाला इन्वेस्टमेंट हम नहीं लिखते हैं। फिर inventory, trade receivable, cash at bank, इन दो, इसमें भी दोनों साइड के प्लस को, दोनों साइड के जो आपके होंगे उनको प्लस करके लिख देंगे, तो हमारा ये अमाउंट मिल जाएगी हमें। और जब सारी अमाउंट मिल जाएंगी ना प्लस कर देंगे तो उसका seven lakh ninety six thousand आ जाएगा और आपकी बैलेंस शीट मैच हो जाएगी।